प्रोग्राम आपने वाद करता हुई स्वास्त संबंधित खास करी ने शरेर मा थाती कोईपन प्रकानी अलगलग जे विमार्यों होई शे त्याना मुल लक्षों नोशों होई शे काया कारणूसर थाती होई शेने ए रोगनी मताडवा माटे शों सारवार शके चे तमाम विशयों अंतर्गत आपने वाद करता होई एवामा एवा दंपतियों हताश के निरास्थवानी जरूर नथी कारण के मेडिकल टेकनोलोजी इतली आगल वदी चुकी छे के जेमा आप सारवार करावी ने संतान सूखनी प्राप्ती मरविशको चोँँने एवामा अज जे ट्रेटमेंट ओहई शे चेमा नीज एक सारवार आईउआईउआफ विश्या आजे आपने वाद करीशू वंदेत्वने पड़कारन दर्गत। आईवेफ एटले शूँचे कया उम्मरे सारवार करावी केवी निते करवामा आवी शूँद्ध्यान राखू तम्माहम बाबतुंगी माग्डेशन आपवामाटी आपने साथे श्टूडियो मा उपसी छे बावेशी फटिलेटी इंस्टिट्यूट माथी डॉक्टर बिन डॉक्टर बिनल आपनो स्टूडियो मा सागत छे दर्शेक मित्रों डॉक्टर बिनल पासे ती आपने आईवेफ विशे माग्डेशन दू मिलेवी शुष परंतु वंध्यत्वने लगता कोई पन प्रकार ना प्रश्णू आपने मुझवी रहा छे जेनू आप डॉक्टर बिनल सौथी पहला आपने आईवेफ नीवाद करवना ची एडले आईवेफ शूँ छे आईवेफ इटले इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जेना दरेक सब्दानो पैल्लोक्षन लेईने बनावेल वाक्या छे के जेमके इन नो आई विट्रो इट्नो वी अने एटले शरी नी बाहर घरब नू फोलन घरब बनावानी प्रक्रिया जारे शरी नी बाहर करवा मावेचे त्यारे एने इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के वह आई बिलकुल आईवेफ नी आपने वाद करी रहा छी त्यारे सओथी पहला टेस्टिव बेभी सार्वार शू यह पाण जागु चरूरु रीछा इस्टिव बेबील सार्वार एज आएज आएई एड आएएफ ने साधी लेमें लेंगवेज मा टस्टिव बेबी सार्वार के वाए सwości परेलर जा इंवेस करवा माभया थू त्यारे घरवनों फरलन अपर हूँ घरबण टेस्टिव जाख ग्याय एंव बंशना अपर हूई लियुर हूएु awake आईवीएफ नी सारवार छे लेकि टेस्ट्यू बेभी नी सारवार छे किटली उम्मर करावी शकाई छे लग्टू बिन्याग सवथी पेल्ला तो टेस्ट्यू बेभी सुछे समझे तो जी काम कुद्रती रीते घरब बनवानों शरेणी अंदर थाई छे कुई कारण सर जो शक्क्य ना होए, कुई पन नबडा पासाना कारण श्त्री अथवा पुरुष ना, त्यारे एकाम जरे शरे नी बाहर करवा मावे त्यारे ने आईवीएफ किवाई चे उम्मर्मनों एमा कोई बात होतो नथी, IVF कया कारण सर करवानू छे, ए प्रमाने सार्वार्नों ओप्षन कपल नाप्पामा होतो होई छे, नानी उम्मर्मनी स्त्रीमा पण IVF करो पड़े, जो पुरुषपात्रमा तकलेफ होई तो, आनी मोट्टी उम्मर्मनी स्त्रीमा पिरियड दरिम्यान कोई पन उम्मर वखते, IVF करावानी जरूर पड़ी शके छे, अने एने शू तकलीफ चे ए प्रमाने IVF नी सार्वार करवा मा आवे छे, परन्तु जोकश पने एनी सफरतानों दर उम्मर साथे खुब महत्वनों छे डोक्टर विनल, IVF नी बात करी रहाची, त्यारे कया कारण उसर बन देतुवा मा आवे शार्वार करवी जरूरी बनती हो छे गर्ब बनवानी प्रकरिया स्त्रीना शरेर मा त्रोण जग्या एटले त्रोण मुख्य वयोजी पेडू माचे ए गर्ब धारण माटे उप्योगी छे स्त्रीबीज दानी फैलोप्यों ट्यू बने घरबा शे स्त्रीवीज धानीना बीज सारा बन्वा जरूरी छे बन्ने ट्यूब खुली होवी जरूरी छे और जी जग्या घर्ब टक्वानों छे घर्बाशी सारू होवी जरूरी छे आ जग्या माथी कोई एक जग्या जहरे नब्लो पासु होई त्यारे वन्दत वावी शक्ये छे अन्य ए प्रमाणे नी सार्वार करवी पड़े छे IVF नी सार्वार करवा माटे स्त्री मा मुख्यत वजे तत्व जवाबदार छे एक तो एमा जो फैलोपेन ट्यूब बंध होई एक अथवा बनने अथवा ट्यूब खुली होई परन्तु जो एनी गुणवत्त सारी ना होई कराण के कुदरती रीते घर्ब बनवानी प्रक्रिय ट्यूब मा थती होई चे एक अथवा बनने ट्यूब मा के खामी होई तो IVF कराव पड़े उजरूरी बने चे आसी वाइन अन्य कारणों मा जो एतो स्त्री बीज सारा ना बनता होई स्त्री बीज धानी निगुणवत्ता सारी ना होई पुरूष बीज नी कोई तकलिफ के जी घर्बने टकवा ना देतू होई अथ्वा तो मोटी उम्मरे इस्त्री बीज बनता ना होई मेनोपोज आवी गयू होई पुरूष पत्रमा पन वीरियमा जीरो काणों होई आ बद्धा कारणों इवाची के जीवा केसमा आईवीएफ नी सार्वार उप्योंगी बने खिए आईवीएफ नी सार्वार करवा माटे अलगलक प्रोटोकाल आइमा काया प्रोकोल माँ कपल ने डिसाइड करू छे प्रमानेनी सारवार नोता बकग हो प्रतु मंदा अमिंदी सार्वार ग शेंना जानवा सोधी नी सारवार अंदाजी 34 दिवसनी थती होचे सौथी पल्ला स्त्री ने एमा बीज बनवाना इंजेक्षन आपपा मावेचे बीज बने छे किके में जोवा माटे अमुकांतरे दिवसे सोनोग्राफी करवा मावेचे जियारे ए बीज परिपक वा था एतले के जोईती साइज माने संख्या मा बने त्यारे ए बीज ने स्त्री ना शरेर माथी बार काड़ी लेवा मावेचे जिने ओवम पिक अप केवाई आ प्रक्रिया सामन्य घेन चड़ावीने एतले के नस्तेश आपी ने करवा मावतु होई चे अन्या कोई ओपरेशन ना थी जे वजाइनल रोट थी नीचे थी बीज काड़वा मावेचे जे दीव से बीज काड़े होई ए दीवसे हस्बन्ना विरिय माथी सारा कन चूटा पाड़ी अन्या आईवेफ करवा मावेचे एतले के बीजनू फलन करवा मावेचे एक स्त्री बीज मा एक पुरुष बीज मशीन थी दाखल करीने आईवेफ करी शकातो होई चे जैने एक सीकेवाई इक घर्बने लगपग लेबोरेटरी मा चोविस थी अर्था लिश्कल्ला क अथवा वधुम वधू पांच दिवसुदी उचेरी शकाता होई चे अने घर्बनी गुणवत्ता जोया पची सारा घर्ब एमा थे सिलेक करी अने स्त्रीना शरेर्म मुकवा मा आवे चे घर्ब मुकवा नी प्रक्रिया आईवाई नी प्रक्रिया जेवी सरण प्रक्रिया चे जिमा कोई अनसेशनी जरूर नती होती गर्प पाच्छा मुख्या बाद लगपग 12 तेर दीवस बाद लोईनों रिपोट करीने प्रेगननसी छे के में जानी शकातू होई छे आर इते आख्वा प्रोसेस गणिये तो अंदाजी 30-40 दीवस नी सारवार थती होई छे जी बिल्कुली प्रोसेस गणिये सारवार विशे जानिये तो शू डॉक्टर बिनाल आ सारवार दर्मियान होस्पीटर मा दाखल रहवू एडमिट थावू जरूरी छे चोकश पने नी कारण के जहरे सारवार चालू करवा मा आवे छे त्यारे जे बीज बनवाने इंजेक्शन लेवाना होई छे ए पन स्त्री जाते लेई शके छे जिया रहता होई तिया नजीकमा कोई डॉक्टर पासे मुकावी शके छे अथ्वात मुक्च आमडी नीचे लेवाना इंजेक्शन जाते पन लेई शके छे एसी वाई जी सोनोग्राफी नी जरूर होई छे ए पने जिया रहता होई तिया नजीकमा करावी ने रिपोर्ट सेंटर पर मुक्ली शकता होई छे आनि फक्त जे बीज काडवानी प्रकरिया ने घरभ मुक्वानी प्रकरिया चे एना माटे ज आई वीफ सेंटर पर आवो जरूरी होई छे अन्ने आ प्रक्रिया मा पन एक पन दीवस इमें दाखल राखवा में नथिया होता जी ओम पिक अपनी प्रक्रिया अनस्थेशा लेहने करवानी होई छी इमा पन बेगकल लागज होस्पिटल मा रोकावु जरूरी बने छे आरित्या आईविएफ नी समगर सारवार मा एक पन दीवस होस्पिटल मा रोकावनी जरूर पड़ते नथि करवमित्र आपने साथे जुडाया शुजी कायकर मा अपनू स्वागा छे आपनू सवाल श्नू छे अलो मेडम नू सवाल जनावो आपने उमर केटली छे उगन परश अने बनने बाड़कों नी उमर केटली छे मोटी बेबी छे नी उमर चे दस वरस नानी बेबी चे नी उमर चे पांच वरस अबनने बेबी जातेज रही ती कोई दवा करावी ती? नाइ बने बेबी जाते ज रहती आने पहली बीबी नोर्माल हती आने बीजी बेबी सीजरीन चेंगे अध्यारी प्रेग्ननसी रहेमा तकलीफ पड़ी शके छे इमा मुख्यत वेक कारण होई शके के कोग वखाते डिलिवरी पची कोग जातनों इन्फेक्शन थोई होई अथ्वा जी सीजरीन करी होई त्यारबाद पेडू नावयों मा कोई तकलीफ थे होई और नड़ीनी क्व प्रेग्ननसी रहेमा तकलीफ पड़ी शके तमारे मुख्यत वे आबेपास चेक करावा जरूरी शे तमारा हस्बन ना विरियनों रिपोर्ट अने तमारी बेजिक सोनोग्राफी और एक नड़ीनों रिपोर्ट तम्में लैप्रोस्कोपी द्वारा त्वातों साधी नड़ मुख्यत वे करावी ने जो बीज सारा बनता होए तो तम्में आगड़ा EUA नी सार्वार वीचारी शको के जिमा तमने सारा बीज बने वी दवापी ने बीज बनी ने फुट ते आरे तमारा पती नू विरियले ने शरेड मा मुखी ने सार्वार कर्मा मा आवती होई चे औ अने एवामा तमारा केस मा जो नड़ी खुली होई ने बदू सारू होई तो सार्वार नी सफरतानी टकावरी अंदा जे भार्ती पंदर टकाजी भी एक प्रत नमा रहती होई चे आसीवाई आप बाविशी फटिलिट नी पन रूबर मुलाकात लेशो को छो जेमदावाद सोनोग्राफी माटे एवरी वीजिट मा होस्पिटल आवी शके चे चै, जो हे वर्किंग होई दूर रहत होई ना आवी शकेतला नक्रार पन कोई सेंटर मा सोनोग्राफी करा वी अने रिपोर्ट होस्पिटल मा मुकली शके चे, लिए फक बैज विज वीजिट दि मुख्य बढ़ने विजिट मा जहरे ओवम पिक अप करवानू होई छे त्यारे पती ये विरिया जो आपपानू बाकी होई तो ए विरिया ये दिवस्य आपी शकेटले पती ये साथे आवो जरूरी छे अन्ने जहरे घरबू मुकवाना होई त्यारे स्त्री एक लावे अथ्वा कोई जान्या कोई रिलेटिव होई तो पन चाली शकेट ये प्रकारे मेडिकल टेक्नोलों जी आगल वदी शे आईवीफ ची वी सारवार पर उपलब देशे तो शू आईवीफ थी बाड़क रही जाए तेनी कोई गैरेंटी होई छे वीपन सारवार करवा थी बाड़क रही जा केकेम प्रेग्ननसी रही ने टक्षे केकेम अबोर्शन नहीं थाई जाए पूरा नौ मैना सुधी बाड़क पहुच से केकेम ये बद्दू क्यों खुबज मुश्केल होई छे एटले एवी गेरेंटी के बहें थरी आपपी मुश्केली होई छे परन्तु एनी सामें बीज जरूरी बने छे जी बिल्कुल आईवी एफ ने अपने वात करी रहा छे ने तेनी डीटील मा मैंग देशन पर डॉक्टर बीनाल आपी रहा छे दर्शक में तो आप पर वंधित्वने लगता कोई पर प्रकार ना प्रश्ण आपने मुझ भी रहा छे सारवार आपी छो छो तो आप पर टीवी स्क्रीन पर दिखाए रहेल नंबर पर फोन करी ने आपना प्रश्ण आपने मैंग देशन मिड़ी शको छो डॉक्टर बीनाल किटली वखत आईवी एफ नी सारवार करावी श्रकाए आईवी एफ नी सारवार एक प्रहत नमा एनी जे सफ़रता ने टका हारी छे एे ने उम्मर पर आतार राकती होक छे मांठा प्रय आगड़ बात करी।ि आईवी एफ मां सफ़रता मेड़वा मांते आईवी एफ नी सारवार किटल वखत करावी गयां कोई बात होतों नाथी कराण के एक सारवार करावया पच्छी सफ़रतानी टकावारी दिमें दिमें वते चे परन्तु एक कपलना पोताना बरोशा पर अथवा तो एमनी पोतानी होशन एमनी टकी रेवानी केपेसिटी पर एवस्तु वधारे अधारी चे एवा केस मां आईवी एफि नी सारवार गमें दिमें दिमें लिमित होते ना थे आईवीएफ मा जे इंजेक्शन वप्राई छे जे दवाओ वप्राई छे एवधी दवाओ नी पन गणी शॉट लिमिटिंग एक्शन होई छे कि जेमके दवाओ नी असल लगपक 24-24 कल लागती वधारे नथी रहती ले दवाओ लेवा थी पन लांबा गाडे कोई नुक्षा आपनी साथे जोड़ाया चे रिखा बेन कारिक्रमा आपनो स्वागा चे आपनो प्रश्न शूल छे हाम में अगों में पूछी लुग मार बाबानी वहुने ट्रोंवार मिस्केरिट थाई जो हवे अंकी बाड़क रेवानी संपावना खरी एदा आइवी एट कराव पुछ आपनी उम्मर केटली से पाट्चे वी ओरस त्यूल आपनी वाध्सां बढ़ता लागे चे केमने प्रेग्ननसी रिवा मा तकलिफ नथी पड़ती रहा पच्छी मीस थाई जाई जै जर्यागू कारण होए त्यारे फक्त आईवी एफ नी परन्तु घर पर है पच्छी केम नथी वत्तो आगणने केम नथी टकतो एना रिपोट करवा जोए ए रिपोट मा तमारा दिकराववाँ ना लोई रिपोट कि जिमा कोई शरीर मां कोई इंफेक्शन चेके कें शुगर नू लेवल नॉर्मल छेके कें इम्मिनो लॉजेट लेके गर्ब टकावानी शक्ती इमना शरीर नी के वीचे एन लगता रिपोटों करावा जोई है अने तमारा एबनने पती पतनी ना क्रोमोजूमल रि बेमा थी कोई पन फेमेली मां जो दूर थी चाले आवती होई ने बाड़ाक मा आउती होई तो पन प्रेग्ननसी रहीन में स्थे जवानी शक्याता रहती होई चे इसाथे साथे जी जग्या गर्ब टके छे घरबा शे अंदर थी के उचे ए हिस्ट्रोस्कोपी ओपरेशन द्वारा जनावी जानी ले उचोई है और जो घरबा शे अंदर थी नॉर्मल होई तो आगड़ी प्रेग्ननसी मांटे ट्राइक करी शके और जो प्रेग्ननसी रहें मां तकलीफ पड़े एम होई और आईवी एफ करवानों विच्चरता होई तो आईवी एप मां ज्यारे नॉर्मल गरब होई इतलाज गरब इमना शरीमा मुक्वाम आवे तो इना थी प्रेग्ननसी रहें मानी शक्यता ने टकवानी शक्यता वदी चती होई छे डॉक्टर बिनल ए खुबसर असमां ग्रशन आप युछ है सिवाए आप 22 फर्टिलिट इंस्टिउट नी पर दारित होई छे के एक अपल के विज आतना इंजेक्शन पसन्द करें छे कारण के माए घणी अलग अलग जातने इंजेक्शन आवता होई छे ए प्रमाणे जो विज़ारे तो आईवेफ साइकल नो एक साइकल नो अंदा जीत खर्ज अंदा जे एक लाक्थी डोडला खास जो एक घर्ब उपर कोई एक्स्ट्रा टेक्निक करा भी होया थो मैं आपने जे मागडवात करी इंप्लांटेशन जिनेटिक स्क्रीनिंग के उकी करा होय तो एनो अडिशनल खर्चो था तो होय चे परन्तु आईवेफ मांदा जे एक थी डोल लाकनी वच्चे खर्चो था तो होय जो पोता ना बीज न बनता होय कि पच्छी मैंनो पोज होय तो श्रू आईवेफ शके छे जो कश्पने कराण के जो पोता ना बीज न बनता होय तो एवा केस मा एस्त्री ने स्त्री बीज दान नी जरूर पड़ी शकी स्त्री बीज दान जयरे लेव होय त्यार एमा आईवेफ सीवाय बीजो कोई विकल पोपलब्द नाथी कराण के इस्त्री बीज गुद्रती रि बारकाड़ी लाम आँफ है, यह बीज ने जी कपल चे ना इमाठी पती ना विर्यती फलेद करीने घर्ब बार बनावा माँआवे, और इ गर्भ इनने जी वध्यत वनित्थ वन्दयत्व नी तक्लिफ चेना घर्बाशे माँ फरीट ट्रांसफर करवा माँआवे, ले आरी त इस त्रीबीज दान थी प्रेगननसी दाखी शका है विल्कुल अने हवे आपने वाद करी एकसी नी जे तमें वाद करी तो आईवेफ मा एकसी श्रूँ छे आईवेफ इटले की कन्वेंशनल आईवेफ मा जहरे स्त्रीबीज शरी नी बार काडवा मा आवे त्यारे इस त्रीबीज नी आकड़ पाचड स्पॉम ने मुकी देवा मा आवे कि जी लाखोनी संख्या मा स्पॉम होई छे एमा थी स्पॉम एटले शुक्रकन एमा थी कोई पन एक शुक्रकन जे श्त्रीबीज ने फलित करे एक घर्ब बनावी शकेव होई छे इकसी एटले जहरे जिटला बीज बन्या होई दरेक बीज मा एक शुक्रकन ए मशीन ती दाकल करवा मा आवे एटले कि इंट्रसाइटो प्लाजमिक स्पॉम इंजेक्शन इतले जहरे इकसी पत्दति करवा मा आवे त्यारे इमा जितला स्त्रीबीज काड़े होई बद्द स्त्रीबीज लगबक सोई सोटका उपयोग मा लेज शकाई चे ने घर्ब बनवानी आसा सारी होचे जरे फक्त IVF करवा मावे त्यारे कोक वखत अमुग बीज फलित नथी थता ने बीज वेर्थ जता होयो बनी शके एटले IVF माँ एकसी नामनी पत्तती एरीत घणी उप्योगी छे जी मिलकुल्शु घरबाढण मा तक्लिफ नहो परंतु वारंबार कसुवा वड थती होय त्यारे IVF सारवार किटली उप्योगी छे चेरी घर्ब दारण मां तकलीफ ना होई परन्तु जरे वारामवार कसुआवड थती होई तो कसुआवड ना कारण स्वरूपे चेरे कोक वखत घर्ब मां जीनेटिक एबनॉर्माल एटी चेटले के रंगसुत्र नी खामी चे उजो मालूम पड़े औने कपल पोते जीनेटि पहर बने चे एक घर्ब माईक्रोस्कोप मां जोई शकातो होई चेरे नॉर्मल छेघे प्लस घर्ब नी बायोपसी करी ने ने कोस्ट लएने लेबरेटरी मां तपास मां तक्लीफ पर 2020 णुख लेजे और और य्जोनी तक्लीफ पर तक्लीफ ना ठें आख्वान रंगसुत् अन्वेस्त्रीना शरेर मा मुक्वा मा आवे चे नेंब्रीयो ट्रांसपर करवा मा आवे चे अन्य ए रीते जे प्रेग्नसी रहे चे एक वड थवाने बदले पूरा महिना सुधि पोंचे वीशक्यता बधारे रहे रहे चे जी, भीकुई जी, गेर मानेता हो, जी, विशे, शून कैशू? की जी, जी, ब्लड प्रेशर, डाबेटेस, ए अन्यक तकलिफो, प्रेगननसी साथे आभीशकेम होई छे, अन्य एना करणे प्रेगननसी माई बदी तकलिफ थाई शके, प्लस, आईवेफ माँ मल्टिपल प्रेगननसी रहवानी शक्यता होई छे, के जी, जी, त्रिपलेट र जहारे कोक वखत खुब जल्प मात्रा माँ शुक्रकन होई चीटले के सिव्यर ओलीगो एस्टनोस पर मिया होई मोटिलीटी खुब जोची होई अथ्वा तो जहारे कॉन जीरो है याने बायोप्सी करीने स्पॉम लेतेला होई तो एवा केस मां इकसी ना कारणे गम मेतेला ओ स्पॉम साथे फलन थाई ने नो घर्ब बनेऊ चेकेम गर्ब बनेया पची घरबाशे मावे चेकेम बद्धू आईवाई मां जानी ना थी शकातू जर्या आईवेफ मां घर्ब बन बनवाशो दिनू काम जरे बार करवा मावे चे त्यारे सफ़रतानी टक्कावारी आईवाई करता लगपक त्रन्ती चार गणी होई छे फक्त जी तेयार घर्ब छेने घरबाशे मां मुक्या अपनी उम्मर केटली शे उम्मर केटली शे अने तकलीफ मां शू कई शे डॉक्टरे तमने मासिक नियम इतावेचे तमने तमने बीज शूटू नथी परतू इटले ना माटे तमारी बीज नी उन्वात्ता केवी चेकते पहला जोग जरूरी छे के जेना माटे तमारा बीज धानी माटे गलोई नो रिपोट करी शकाए जे रिपोट पर थी जानी शकाए के स्त्री बीज सारा बने चेके के में जानी शकातू होई छे तमारी उम्मर नानी छे जो स्त्री बीज सारा बनता होए तो अमुग दवाव आपी ने निंग उनवत्ता सुधरी शकाई एने साथे दवा चालो राखी शकाई अने जहरे बीज बने त्यारे फुटवानों इंजेक्शन आपी ने बीज छुटू पड़े चेकेके में सोनोग I.े जहरे बीज शुटू पड़ी ने नडी मावे त्यारे mobilakな मर्ति में सर्वार करावी शकाई। सब्सक्राइब करें प्रेग्नेंसी नो सक्सेस रेट वतारी शकातो हुआ छे लटको बिनले खुब सरस्मार्ग देशन आपिए असी वाय आप बावेशी फर्टिलिटी इंस्टिट्यूट नी पन रूब्ड मुलाकात लेशको छो वदू एक कॉलर मित्र आपने साथे जोडा हां मेडम मार मेरदना 10 वरष थाए गयाचे समलाई रेहोचे हालो जी आपने वाज आवी रेहोचे आपना मेरदना 10 वरष थाए गयाचे शू मुझवाण छे प्रेश्न शूचे हां मार फ्रेग्नेंसी नथी न तरहीं गणी दवाभी करायोचे इटली चे अपनी अपनी उम्मर शुचे? तमारी उम्मर केटली छे? उगंती स्वरस अन्य उम्मर नडियों नो रिपोर्ट केओ की करायो छे? रिपोर्ट मा तमारा हस्बन ना विरियां नो रिपोर्ट बदू नौर्मल छे? आहा, बदा नौर्मल छे कि तमारी उम्मर ओगंत्री श्वास्टे तम्हें नडीनों रिपोर्ट कराया उचे ने जो बीजा बद्दा रिपोर्ट नार्मल होए तो एन्ने अने अनेक्स्प्लेन इन्फर्टिलीटी एले के अकराण वंद्यत्व कई शकाय के जिमा कोई पन कारण नो होवा चत्ता प्रे सारी चे कारण के अनेक्स्प्लेन इन्फर्टिलीटी मा पन जर्या आईवीएफ करवा मावे तेरे जे म उम्मर वद्यें सफ़रतानी टकावरी धिमेधी में गड़ती जती होई चे त्रीश्वर्षनी उम्मर एवी चे के त्रीश्वर्षनी अंदर जो सार्वार करवा माव मावे ते मा सफ़रतानी टकावरी सौथी वद्यारे होई चे एटले तम्हें आगड सार्वार करावी चुक्या होई ने लगना ने जो आटलो समय थयो होई तो तमारा माटे आईवीएफ नी सार्वार सौथी वदी सला परेल छे जी बिल्कुल ड़क्टर बिननले खुब सर मांग्देशन आपीश हसीवाय आप बाविशी फर्टिलिटी इंस्टिट्यूट नी पन रूब्र मुलाकात लेशा कोई शो दश्यमेतर आपन बाविशी फर्टिलिटी इंस्टिजूट नी रूब्र मुलाकात लेशा कोई शो वंदेत्वना मांग्देशन माटे संपर्क क बाविशी फर्टिलिटी इंस्टिूट अदानी से एंजी पासे मुन्सिपल गार्डन सामे पालडी चार रस्ता पालडी अम्दाभार तो वेंदेत्वने पढ़कार मा खुब सरस्मार्ग देशन आप यह आप परने डॉक्टर बिनल आप श्टूडियो मा उपसीत रहा आप हार आपनो तो वेंदेत्वने पढ़कार मात्यारी बसाथ लूच नवाएक पीछ से साथे फरी थी मनीशूँ तैंसो दी मने आप शुर रजा नमस्कार